हेलो दोस्तों, तो जैसा मैंने कहा था कि मैं क्वेश्चन लाऊंगा बीएड वालों के लिए, तो बीएड वालों के लिए आज मैं क्वेश्चन लेके आया हूँ। ट्वेंटी ऑब्जेक्टिव्स में पढ़ाऊँगा आपको। आज मैं फिजिक्स का पढ़ाऊँगा, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है आपका कि किस रंग का अपवर्तनांक सबसे कम होता है। हाँ, क्वेश्चन आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, लिखा हुआ है कि किस रंग का अपवर्तनांक सबसे कम होता है, तो आंसर हो जाएगा लाल रंग, ठीक है। तो लाल रंग का जो अपवर्तनांक है वो सबसे कम होता है। लाल रंग का अपवर्तनांक क्या होता है? सबसे कम होता है, ठीक है। अब चलते हैं हम अपने दूसरे क्वेश्चन की तरफ। तो सेकंड क्वेश्चन है आपका कि समुद्र की गहराई किस चीज़ से मापी जाती है, ठीक है। यानी समुद्र कितना गहरा है वो किस चीज़ से मापी जाती है, है ना। तो फैदोमीटर से मापी जाती है। समुद्र की गहराई किससे मापी जाती है? तो आंसर होगा इसका फैदोमीटर। फैदोमीटर से समुद्र की गहराई मापी जाती है, ठीक है। तो अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि प्रकाश की चाल को सबसे प्रथम किसने ज्ञात किया था, ठीक है। तो आंसर है रोमर ने। जी हाँ, रोमर नाम के वैज्ञानिक थे जिन्होंने यह बताया था कि प्रकाश की चाल कितनी होती है, ठीक है। ठीक है, आशा करता हूँ आप लोग यहाँ तक समझेंगे। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा क्वेश्चन है कि प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है। जी हाँ, जो प्रतिरोध होता है उसका मात्रक होता है ओम। क्या होता है? ओम होता है। प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है? ओम होता है, ठीक है। तो अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि किस रंग को प्राथमिक रंग कहा जाता है। कौन सा? किस रंग को प्राथमिक रंग कहा जाता है? तो लाल, हरा एवं नीले रंग को प्राथमिक रंग कहा जाता है, ठीक है। स्क्रीन पे आपको सब कुछ दिख रहा होगा। लाल रंग, हरा रंग और नीला रंग, इस तीनों को हम प्राथमिक रंग कहते हैं, ठीक है। अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है कि किस रंग का प्रकीर्णन सबसे कम होता है। किस रंग का प्रकीर्णन सबसे कम होता है? तो लाल रंग का जो प्रकीर्णन है वो सबसे कम होता है। पूरे रंगों में लाल रंग ही ऐसा है जिसका प्रकीर्णन सबसे कम होता है, ठीक है। अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब हमारा क्वेश्चन है कि निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए किस लेंस का प्रयोग करते हैं, ठीक है। निकट दृष्टि दोष दूर करने के लिए हम लोग अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं। किस लेंस का? अवतल लेंस का प्रयोग हम निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए करते हैं, ठीक है। अगर निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए अवतल का करते हैं, यानी कि दूरदृष्टि दोष के लिए हम लोग उत्तल लेंस का प्रयोग करेंगे। किस लेंस का? उत्तल लेंस का, ठीक है। अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दूरी मापन की सबसे बड़ी इकाई क्या है? जी हाँ, दूरी मापन की सबसे बड़ी इकाई क्या है? तो पारसेक है। क्या है? पारसेक दूरी मापन की सबसे बड़ी इकाई मानी जाती है, ठीक है।
अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब है हमारा कि तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक किस रंग में होता है, ठीक है। तो तरंग दैर्ध्य जो है लाल रंग में सबसे अधिक होता है और तरंग दैर्ध्य सबसे कम जो है वो बैंगनी कलर में होता है, ठीक है। सबसे कम तरंग दैर्ध्य किस में होता है? तो बैंगनी में, सबसे ज़्यादा तो लाल में, ठीक है। और लाल का अपवर्तनांक भी कम होता है, ठीक है। तो इस बात को आप लोग याद रखिएगा, है ना। अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब है हमारा कि निर्वात में रेडियो तरंग या प्रकाश तरंग की गति क्या होती है, ठीक है। निर्वात में रेडियो तरंग या प्रकाश तरंग की गति क्या होती है, यानी कितनी होती है, ठीक है। तो तीन गुना दस पर पावर आठ मीटर पर सेकंड होती है, ठीक है। कितना होती है? तीन गुना दस पर आठ मीटर पर सेकंड होती है, ठीक है। तो अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब देखिए पूछा गया एक क्वेश्चन है, बीएड के एंट्रेंस एग्जाम में पूछा गया है कि हॉर्स पावर कितने वाट्स के बराबर होती है, ठीक है। तो हॉर्स पावर जो है 746 वाट्स के बराबर होती है। कितने वाट्स के? 746 वाट्स के बराबर होती है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हमारा क्वेश्चन है कि हेमेटाइट क्या है, यानी कि हेमेटाइट जो है लौह अयस्क है। क्या है? हेमेटाइट जो है वो लौह अयस्क है, ठीक है। क्या हेमेटाइट एक लौह अयस्क है, ठीक। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है मानव शरीर का सामान्य तापमान कितना होता है। जी हाँ, मानव शरीर का सामान्य तापमान कितना होता है? तो अगर सेल्सियस में पूछे तो सैंतीस डिग्री सेल्सियस होती है, ठीक है। अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है वायुमंडलीय दाब को किससे मापा जाता है, ठीक है। तो वायुमंडलीय दाब को बैरोमीटर से मापा जाता है। किससे? बैरोमीटर से मापा जाता है, ठीक है। वायुमंडलीय दाब को बैरोमीटर से मापा जाता है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि दाब बढ़ने पर बर्फ का गलनांक क्या होगा। दाब बढ़ने पर बर्फ का गलनांक बढ़ेगा या घटेगा? तो याद रखिएगा जब भी दाब बढ़ेगा, ठीक है, तो बर्फ का गलनांक घटेगा। क्या होगा? घटेगा, ठीक है। तो अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो अब क्वेश्चन है कि वर्षा की जो बूंदें होती है, ठीक है, जो छोटी छोटी बूंदें होती है, है ना, वो गोल क्यों होती है? वर्षा की बूंदें गोल क्यों होती है? तो इसका आंसर होगा कि पृष्ठ तनाव के कारण। जी हाँ, पृष्ठ तनाव के कारण जो है वर्षा की जो पानी आती है वो छोटी छोटी बूंदें वो गोल होती है, ठीक है। आशा करता हूँ आप लोग यहाँ तक समझ गए होंगे, और आप लोग समझ गए हैं तो वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर दे। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। अब नेक्स्ट वीडियो जो है कल शाम को सात बजे अपलोड हो जाएगी।